जै शीरी रहूं कैसे हो प्यारे साथियोग उमीद करती हो आप सब अच्छे हैं और वैसे भी दिपावली का तिवार शिर्पर है तो सभी दिपावली की साफ-सफाई में ही जादा उलजी होंगे बाई नहीं उलजी होंगे, तो अभी बहने तो उल्जी ही है सारी के सारी सापसपाई में और एक तरफ भरती भी आ गई है तो उसकी भी अड़बढाट है उसकी भी टेंशन हो रही है बहुत सारे लोगों को नीद नहीं आ रही है रात को कि क्या होगा इतनी जल्दी भरती आ गई इतनी कम पदों पर आई है कितनी सारी टेंशन दिमाग में रहती है सारा दिन और जो बहने अभी फिलहाल 10-15 दिन पढ़ाई को स्टोप करके अपने घर में वेश्ट थी सापसफाई में वेश्ट थी उनकी भी नीद चैन एक बार के लिए उड़ गया है क्योंकि ऐसे समय में भरती का आना बट्यासित था किसी को उमीद नहीं थी लेकिन अब भरती आ गई है तो हमें तो सविकार करने ही होगी क्योंकि जो प्रिष्टिती हमारे सामने होती है उसको ही हमें सविकार करना होता है अगर हम उसको बदल नहीं सकते हैं तो बढ़ती आ गई है इसको हम बदल नहीं सकते हैं बहुत सारे साथी कह रहे थे कि टेंशन बहुत हो गई है नींद नहीं आ रही है बहुत सारी बेहने भी कह रहे थी इसलिए मैंने वो वीडियो बनाया था बाकी तो देखो वीडियो तो बहुत सारे आ गई थे, बहुत अच्छे अच्छे यूटूबर सर हैं, महान महान उन सब के वीडियो आ गई थे, विग्यप्ति के बारे में सारी बातें सपष्ट हो गई थी, कब परिक्षा हो सकती है, कितनी क्या पद हैं, कम क्यों आएं हैं, लेकिन मैंने वीडियो इसलिए बनाया था कि बहुत सारी मेरी बैने जो मुच्छे जूड़ी हैं, वो मेरी तरह बहुत बाउक हैं, बहुत जल्दी एमोशनल हो जाती हैं, और बहुत जल्दी डगमगा जाती हैं, यानि अपने लक्षे से, इसलिए मैंने वो वीडियो बना आई, टेंसन हो गई, तो नीन अराम करने से क्या होगा, आप मुझे ये बताओ, क्या हमारे हाथ में है, कि हम पदों को बढ़ा दे, क्या हमारे हाथ में है, कि हम आज ही नोकरे लग जाए, टेंसन हमें उस चीज की होने चाहिए, जो हम कर सकते हैं, और हम कर सकते हैं, सिर्फ हो गुणकि टेंशन साथी को बीमारी की जड़ को रहें कि अगर हमारे भागे में बहुत करेगा अगर हम हाथ पर आतर के बैठे रहेंगे तो हमारा भागे भी पैर पर पैर रखकर लेटा रहेगा अमारे भागे में जो है उसको पाने के लिए हमें निरंतर पर्यास्त रहना पड़ता है बहुत अधिक संगर्श करना पड़ता है तो टेंसन बिल्कुल ना ले आराम से दिपावले का त्युहार बनाएं उसके बाद दो तारिक से तीन तारिक से नावंबर से वापिस अपने रूटीन में आ जाएं अभी फिल हाल दो तिन माहिने फिर कोई त्युहार नहीं है और ना ही कोई बीच में बादा आएगी मैं तो तैयारी के लिए आपको कुछ दिनों के लिए बेशरम या मतलबी कहूं वो बनना पड़ेगा अगर आपको सफल होना है तो अगर आपने ठान लिया है कुछ करने का अपनी परिष्टिती को बदलने का अपने सपने को फूरा करने का तो फिर आपको मतलबी तो बनना पड़ horizon मानिए जिस दिन व्यक्ति शमर्पी तो जाता है अपने बढ़ाई के पड़ती उसी दिन उसके सामने ऐसी ऐसी मुस्किलें आती हैं की उसकी बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं Metro तो और अगर सच बात कहूं तो साथियो सबसे ज़्यदा जो आपकी सामने परेशाने लेके आएंगे वो आपके अपने होंगे, आपके अपने घरवाले होंगे, बाहर वाले तो जाएं बाड में, उनका तो हमें क्या करना है, लेकिन जो घर में ही होते हैं, परिवार में ही होते ह वोई आपकी सफलता के सबसे बड़े बातक होते हैं मैं ये मानती हूँ कि परिवार के बिना सफलता नहीं मिल सकती परिवार का स्पोर्ट तो चाहिए होता है और कुछ बिरले ही वेक्ती या बिरले ही परिवार ऐसे होते हैं हाँ इतना जरूर है कह देते हैं पढ़ लो किताब लिया हो कोर्स ले लो या फिर हो सकता है कहीं बाहर भी बेज़ते हैं कोचिंग के लिए तो वह बहुत अच्छी बात है अगर आपको ऐसा परिवार मिला है तो लेकिन जो घर में रहके तयारी करने की सोचती हैं कि मैं घरका काम भी करने मुझे किसी की हल्प मिल जाएगी और मैं साथ सा तयारी भी करने तो उसके लिए बहुत बड़ी बाता होती है तो उसके लिए आपको कुछ दिन के लिए बिलकुल मतलबी बनना है बेसरम बन जाओ क्योंकि दुनिया वाले बाहर वाले तो बाद में कहेंगे सब पार्थी बनना पड़ेगा लोगों कहिताने सुनने पड़ेंगे और इसा भी नहीं है कि आप सारा काम कर दोगे और आप तैयारी कर लोगे तो ना तो संभाव हो है करके सारा काम घरका करके उसके बाद तैयारी हाँ आप जरूर जो बहुत महत्तपूर्ण है वो काम आप कर सकते हैं मैं यह नहीं करती कि आप काम काज छोड़ के एक साइड बैट चाओ और पर किताब ले लो यह तो संभव नहीं है किसी के लिए नहीं है लेकिन काम उतना ही करो जितना बहुत अधिकाओ शेक है फिर आपको यह भी सुनने को मिलेगा कि आजकल उदर जाड़ो नहीं लगाती है उदर वो नहीं करती है उस पे ध्यान नहीं देती है तो वो सारी बाते एक कांचे सुनो दूसरे कांचे निकाल दो क्योंकि आप कुछ भी कर लो चाहे लेकिन फिर भी आप सब को एक साथ खुश नहीं कर सकते ये तो आपने भी मैसूस किया होगा एक जो मेरी फ्रेंड है यूटूब पर ही जो बहुत अच्छी है आवन गोस्वामे जी जैसे वो बहुत अच्छी लड़की है मैं मिली नहीं हो लेकिन उनके कमेंट से लगता है तो सारा काम करके मैं उनसे यप किसी भी बैंची मैं पूछना चाहूंगे आप घर के जो लोग है उनके आगी पीछे आप सारे दिन गों कर भी किया आप उनको परसंड कर पाते हैं क्या वो कभी आपकी तारीफ करती है कि हमारी बहु बहुत अच्छा काम करती है हमारी बहु सारा काम कर लेती है हमें बहुत अच्छा समय पे खाना मिलता है हमारी शेवा होती है क्या कभी किसी ससराल वालों ने कहा है सब की मैं नहीं कहती बिरला ही कोई होगा जो अपने बहु के कामों को सुविकार करता होगा उसकी कभी बूल के भी परसंसा करता होगा तो मेरे सामने भी परिष्टी थी मिल्कुल ऐसी ही थी परिवार के बिना जैसा कि मैं कह रही थी परिवार के बिना सफलता संभव नहीं है लेकिन जरूरी नहीं परिवार वाले आपका प्रतेक्स रूप से ही सयोग करें प्रतेक्स रूप से ही आपको स्पोर्ट करें उनका वो जो सयोग है और प्रतेक्स रूप से भी हो सकता है प्रतेक्स रूप से ऐसे है अगर जैसे कि मेरे साथ था मेरे गरवाले चाहते भी थे कि मैं नोकरी लग जाओं तो घर से पिछा चूट जाए मैं उनसे दूर चली जाओं और उनसे कभी कुछ ना मांगू वह से भी मांगने पर मुझे कुछ मिला नहीं इतने सालों में लेकिन फिर भी ये था कि हाँ बिल्कूल ही पिछा चूट जाए खुद करकर आले अपने बच्चों का भी और हो वो तो क्या था वो सेयोगी था परतिक सुरूप से मैं ने जब कभी कुछ मांगा कभी कुछी चीज की मुझे जरूर थी तो मुझे नहीं मिली तो वो क्या था सेयोगी तो था अगर मुझे सब कुछ मिल जाता समय पर मांगने से मेरी आउशक्ता है पूरी हो जाती तो मैं कभी भी इतना बड़ा कदम नहीं उठा सकती कभी भी मैं साइध व्यक्याता के पर तक तो क्या मैं आत्यापक बरतिकी भी नहीं सोच पाती तो ये सेयोगी था जब उन्होंने मैंने कुछ मांगा उन्होंने नहीं दिया फिर मुझे लगा कि हाँ मुझे मेरे सपने को पूरा करना है मेरे पापा ने जो मुझे कब उस समय जब लड़कियों की पढ़ाई बहुत कम होती थी उस समय मेरे पापा कि प्राइवेट स्कूल में एड़मिसन करवाया, खुद पढ़े लिखे ना उने कि बावजूर्द में मेरे बव्ग मेरे पापा ने मुझे पढ़ाया जितना संभू हुआ उतना, फिर ससुर्वाल में आकर भी, मेरे ससुर् ने मेरा आगर आड़मिसन करवाया, मेरी पढ़ा मैं ठोडा सा सजोग मिल जाए करका तो और अच्छी से तयारी कर ले कम से कम गरवाले हमें और नहीं तो माच्छी क्रूप से स्पोर्ट करते रहें कि हाँ तयारी करते रहो तुमारा हो जाएगा लेकि नहीं होता है इसा उस भी नहीं होता है जब मैं भी समर्पित होकर तयारी करने की सोची थी तो रोज किसी ना किसी चीज को लेकर घर में बखेडा कड़ा होना रोज कोई ना कोई बाता आना ये सब कुछ होता था तो ये सब कुछ आपके साथ भी होगा घर में आपके, मैं तो ये मानती हूँ सास है घर में जो वही तयारी कर रही है उनके अगर सास है सवस्त है वो घर का काम करने योगी है तो घर में खाना बना लेगी बैठी बैठी ओर नहीं तो थोड़ा वोगत कुछ काम कर लेगी तो कुछ नहीं हो जाएगा कुछ सास की ये सोच रहती है कि बहुआ जाने के बाद मैं तो बिल्कुल बैट जाऊंग। चार पाई पर बठी बठी सारी मेरी इच्छें पूरी हो जाएं। तो ये कोई अच्छा अदत होती नहीं है। बाकि सबके अपनी अपनी सोच होती है। क्योंकि अगर वेकती एक बार चार पाई प पकड़ लेती है। फिर उसके पास सिर्फ और सिर्फ मौत का इंतजार करने के अलवा कोई चारा नहीं रहता है। ये तो आप ही जानते हैं हमारा सरीर एक मशीन है। हम जिसको इतना ज्यादा परियोग में लेंगे जैसे कोई डोही की मशीन ही है हम उसको इस जगह रख दे की भी कोशिस करेंगे तो भी आट पर दर्ट करेंगे। तो मैं तो यही कहना चाहूंगी जो भी बहने तैयारी कर रही हैं उनकी सास उनकी देवराने जिठानी हैं गर में नानद है कोई अन्मेरीड तो जो भी अगर मेरा कोई वीडियो सुन रही है तो मैं तो यही कहूंग वो उसके काम का सहारा लगाए, कुछ करे तो फिर आपकी बहुत भी तो किसी की बैटी है आप उसका क्यों नहीं सयोग करते और फिर कम से कम चलो सयोग नहीं कर सकते बिमार हैं, एस्वस्थ हैं या पिर काम नहीं करना चाती चलो मत करो लेकिन कम से कम उसको तोर्चर तो मत करो बाद बाद पे ये तो मत करो उसको आप उसके कियो एक काम को अपनाओ सराओ कि हां हमारी बहुत अच्छा कर रही है बस एक औरत के लिए वो दो सबद ही बहुत होते हैं कि उसके कोई किये हुए को अपना ले बिना किये हुए को तो हम कभी उम्मिद करते भी नहीं कि हमारे बिना कियो ये काम कि हमें कोई ये कहे कि ये काम तुम ने कर दिया या कोई हमें उसकी सराहना करे शिर्फ कियो ये काम के ही दो बोल वो आपकी स्विक्रति के चाहती है कि हाँ ये काम मेरी बहू ने किया है, बहुत अच्छा किया है, मेरी बहुत तयारी भी कर रही है, घर का काम भी कर रही है, शिरफ आप दो बोल प्रेम से बोल दे, ऐसे ही मैं अगर कि सी भी बहन के पती देओů अगर उनका सःयो करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, या मेरे जैसे परिष्टिती तो साइड ही किसी की और मेरे जैसा कमजोर ढिмотр। भी साइदी किसी का होगा, क्योंकि मेरा दिमाग मेरी सादी को 16-17 साल हो गए है, 16-17 साल में रो रो के मैंने, मतलब हर जगर कहीं भी मेरे काम को मुझे आगे चल कर जिस परिवार के सारे एक लड़की अपने माता पिता का घर सोड़ कर आती है, उस परिवार में कभी भी सभी क परिवार में पर्टी किसी कोया नहीं मिली। फिर भी अपना फरज पूरा कर रही हूँ, मैं फिर भी अपने घर पे चूटियाँ होती है, तो मैरे घर का जो काम होता हुडी है। मुझे कोई सभी करती ना दे, बले हिस्गर में किसी को भी आप सकता नहीं है, और ना ही कोई मुझे ये करता है कि कभी घ़र आ जाओ या कभी चली जाओ, कहां हो, क्या हो, अच्छी हो, बुरी हो, कोई ने पूछता है, हें लेकिन फिर भी मैं अपना फरज क्यूंकि मैं जानती हूं सब कुछ करने वाला ओपर बैठा है इन्खान सिरफ इतना है कर सकता है जितने उसकी एचछे नहीं होती है किछी के पास प्रेम क्ले सकता हुआ है इज moo終सरा पूर्ण थै क्लीका थेוק देखो जो हमारे भागे में है भी कि अपती आई है तो आगे चलकर पड़ों में बढ़ोतरी भी होगी और साधे 300 पड़ों पर भी जो इंदी के आई हैं उन पर भी चैन होगा लेकिन चैन होनी साथियों का होगा तो दिरंतर अपने तयारी में जूटे रहेंगे जी जहां उमूई जैसा भी परिवार मिला है, उसको उसमें रहते हैं ये काम बहुत जरूरी है वो करते हुई शिर्फर सिर्फ अपना ध्यान अपने टयारी में लगाएं बाकि किसी से कोई अपेक्षा न रखें कि कोई आपको अच्छा कएगगा, कोई आपको कएगगा, कुई आप तभी आप तैजाटी करेंगे आपको अपनी परिष्टिती बदलने है आपको समाज में अपनी पहचान बनाने है अपने आपको इस्थापित करना है मेरे तरह अगर आपको समाज में मिफाल बनना है तो आप जिरूर तैयारी कीजीए सब कुछ छोड़कर बुलाकर कीजिए अगर परिवार वालों की सारों की बातें सारों का वेवार एक साइट रखके और फिर अपने माइंड को फ्रेस करके तैयारी कीजिए तभी है संभव होगा कि आप सफल होगे अगर आप एक साइट बातों को भी सामने सुनती रही टेंसन तो बिल्कुल भी ना ले क्योंकि बगवान ने आपके बागे में जो लिखा है वो आपको मिलकर रहेगा बले इक पद कितनी ही आए हो तो बिना कोई चिंता के और अपने तैयारी करते रही है अपने परिवार के साथ अपनों के साथ खुश रही है खुशी खुशी दिपावली का तिवार मनाईए अपने गर की साफ सपाई कीजिए उसके बाद नौंबर दो तिन नौंबर से फिर जूट चाहिए अपने तैयारी में तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नक्स वीडियो में धन्यवाद जै हिंद जै वारत